इस वीडियो को रिकॉर्ड करने से पहले जब मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा था तो मेरे दिमाग में एक थॉट आया कि क्यों ना इस बुक को, इस वीडियो को सिर्फ इस चीज़ के लिए लिमिटेड हो कि कैसे इस बुक को पढ़ना है, बल्कि मैंने सोचा कि इस वीडियो इस वीडियो में वो सारी बातें हम करते हैं। जैसे मान लो कोई अगर स्टूडेंट है, कोई एस्पिरेंट है और वो सिर्फ बुक से और मॉक टेस्ट वगैरह से तैयारी कर रहा है तो वो कैसे तैयारी कर सकता है। मैंने भी आपको कई बार बताया कि मैंने कोई कोर्स नहीं Join किया था, बुक्स से ही मेरा मैक्सिमम काम हो गया था और मॉक टेस्ट वगैरह। आपके पास कोई भी इंग्लिश की बुक हो सकती है, चाहे S P Bakshi हो, चाहे आ, ये Neetu Singh हो। मैंने कई बार Neetu Singh को बोला है क्योंकि मैंने इसे पढ़ा था, इसलिए मैं आपको बताऊंगा जैसे मैंने मार्क कर रखा है कैसे कैसे क्या क्या पढ़ना होता है। जैसे मैं वो क्या बताता हूँ, एक तो वर्ड पावर मेडिसी से, उसके अलावा इस बुक से कैसे आप सिनोनिम्स, एंटोनिम्स और ये इडियम्स वगैरह ये सब कैसे खत्म कर सकते हो, तो ये सारी बातें जानेंगे इस वीडियो में। आप पहले देखो इसमें है क्या कि इसमें कुछ स्टार्टिंग ग्रामर के चैप्टर्स हैं और लास्ट में वोकैब के चैप्टर्स हैं, दिख रहा है, ठीक है। दोनों डेली थोड़ा थोड़ा करना है। ये जो ग्रामर के चैप्टर्स हैं ये बात ध्यान रखिएगा, अगर आप सिर्फ बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो तो इसमें जो ये चैप्टर मैंने हाईलाइट कर रखे हैं आपको सिर्फ वही चैप्टर पढ़ना है। अगर आप एसएससी बैंकिंग दोनों तैयारी कर रहे हो, फिर एसएससी की तैयारी कर रहे हो तो आपको सारा पढ़ना है, ठीक है, नो डाउट। एसएससी में एक्टिव पैसिव और ये नरेशन वगैरह आता है, ये बैंकिंग में नहीं आता। बाकी सारी चीज़ें आप क्या करना, उसको चैप्टर वन से उठाओ, आप वर्ब पढ़ो, समझा रखा है बेसिकली वर्ब होता क्या है, वर्ब के बेसिक एक्शंस, बेसिक उनकी मीनिंग, उनका डिवीजन, एटलीस्ट आपको पता चलेगा। वो चैप्टर होता है वो point wise point wise divide हो जाता है। मैं आपको एक बहुत सिंपल बात बताता हूँ। कई बार जब आप नोट्स बनाते हो, आपने देखा है जैसे मान लो हमको अगर पॉइंट्स में लिखते हैं ना तो वो हमको बहुत जल्दी याद हो जाता है एज कंपेयर टू अगर आपने पूरा एक पैरा बना के लिख दिया है। तो वैसे कुछ इसमें भी है कि रूल्स को पूरा एक पॉइंट वाइज लिख रखा है तो आपको क्या होगा, रूल्स वाइज याद रहेगा, ये रूल ऐसा है, ये रूल ऐसा है, ये रूल ऐसा है, ऐसे ऐसे याद रहेगा, ठीक है। इस तरह से आपको अपने सारे ग्रामर चैप्टर लाइन से करने हैं। पहले आप जैसे इसमें लाइन दी हो आराम से करते रहो, वैसे verb, tense, subject verb agreement, then verb advance, noun, pronoun, adjective, इसी लाइन में आपको करना है। ध्यान रखिएगा बहुत सारे चैप्टर्स ऐसे होते हैं इसमें जो रूल्स कनेक्टेड होते हैं, तो आपको जैसे मान लो आपने कोई वर्ब में रूल पढ़ा तो वो आगे जाके आपको नाउन में मिलेगा, आगे जाके वो आगे जाके आपको वो रूल एडजेक्टिव में मिल सकता है, ठीक है। इस तरह आपको बहुत सारे रूल्स मिलेंगे। चलो ये रूल नंबर एट है, ठीक है। अब ये एडजेक्टिव से रिलेटेड है तो ये नाउन चैप्टर में है, तो ये नाउन चैप्टर में भी आपको मिलेगा, आपको एडजेक्टिव मिलेगा। तो अच्छी बात यह है कि आपका रिवाइज भी होता रहेगा, उसमें कोई खराब बात नहीं है, रूल आपका रिवाइज भी होता रहेगा और आपको मल्टीपल टाइम्स रिविजन करने का मौका मिल जाएगा। एक बात ध्यान रखिएगा, you just don't have to read this book, you have to work with it, ठीक है। इसका मतलब ये बात ध्यान रखना, जैसे मान लो कि आप कोई भी चैप्टर पढ़ते हो तो उसमें इमर्स हो जाओ। आप कोई वर्ड पढ़ते हो, जैसे मान लो मैंने यहाँ पर कुछ पढ़ रखा है, मैंने कुछ पढ़ रहा हूँ उसको मैं हाईलाइट करता हूँ, मैं इसको, मुझे कोई मीनिंग नहीं पता, मैं उसकी मीनिंग वहाँ पर तुरंत लिखता हूँ, क्योंकि जिससे बाद में जब मैं इस चैप्टर को देखने आऊँ या फिर जब मैं बाद में उसकी मीनिंग को देखूँ तो मुझे रिवाइज हो जाए, मुझे याद हो जाए, ठीक है। तो आपको हर वर्ड साथ इन्वॉल्व होना पड़ता है, टाइम लगेगा। मैं ये मानता हूँ, जैसे मान लो कई बार ऐसा होगा कि आप वो कैब का पूरा एक दिन में सिर्फ एक ही पेज कर पाओगे, क्योंकि आप हर वर्ड की मीनिंग ढूंढोगे, हर वर्ड को अच्छे समझोगे कि कौन से वर्ड कौन से टाइप का। जैसे मैंने यहाँ पे लिख रखा है, देखो ये एडप्ट क्या है, ये नाउन है, एडजेक्टिव है, नाउन भी है, और ये अडॉप्ट क्या है, ये वर्ब है, ठीक है। तो आपको इससे क्या होता है कि आपको वर्क बुक के साथ वर्क करना होता है, ये बात ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। उसके बाद जैसे चैप्टर हो जाए तुरंत यहाँ पे एक क्या होती है, एक्सरसाइज होती है, स्पॉटिंग द एरर, ठीक है। आपको ये एक्सरसाइज लगाना मस्ट है। ऑब्वियसली मैक्सिमम क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे क्योंकि आपने जस्ट रिसेंटली चैप्टर पढ़ा है, आपको रूल्स याद है, वो रूल्स इसमें अप्लाई होंगे, आपसे क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। इसलिए यहाँ पे मैं तुरंत ही दूसरी बात रखूंगा कि जब भी आप इसका नेक्स्ट चैप्टर उठाने जाओ तो एक काम छोटा सा करो कि पिछले चैप्टर की बस जो आपने एक्सरसाइज की है ना पचास साठ क्वेश्चन की, उसके ऊपर खड़ा खड़ा रिवाइज कर लो। इंग्लिश को इंप्रूव करने के लिए देखो दो तीन तरीके होते हैं। एक तो आप ये पढ़ रहे हो, साथ में आप सेक्शनल मॉक्स लगाते हैं ना, इससे क्या होगा कि आपके जो ये ग्रामर आप कर रहे हो ना वो वहाँ पे चेक होती रहेगी कि आपको जो चीज़ें वहाँ पे आ रही हैं क्या उससे आप रिलेट कर पा रहे हो। सेक्शनल मॉक्स, जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ फुल मॉक्स तो आप लगाते ही हो, फुल मॉक, फुल मॉक में अभी आपको पता चलती है, आप फुल मॉक्स भी लगाओ, लेकिन सेक्शनल मॉक्स भी लगाया करो, ठीक है। मैं नीचे आपको फ्री सेक्शनल मॉक्स की लिंक दे दे रहा हूँ, आप वहाँ जाके सेक्शनल मॉक को अटेम्प्ट करिए और ये चेक करिए कि इंग्लिश में आप कहाँ पे स्टैंड करते हो, कि जो आपने रूल पढ़ा वो रूल आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। एक बात तो ये हो गई, तो आपने क्या किया, रिविजन किया, सेक्शनल मॉक्स लगाए, और तीसरा आपको काम करना है कि पैरेलल में वोकैब करनी है। अच्छा, अब आप बोलोगे भैया आपने वोकैब के लिए तो वर्ड पावर मेडिसिन के लिए बोला था यार, तो ये कहाँ से आ गई? नहीं नहीं, वर्ड पावर मेडिसिन तो करनी ही करनी है, लेकिन वो क्या करेगी, आपका बेस बना देगी, आपको स्ट्रॉन्ग बना देगी, फंडामेंटल्स आपके मजबूत कर देगी वोकैब में। लेकिन आपको कुछ रिवाइज करने के लिए कुछ एग्जाम ओरिएंटेड जो वोकैब्स होती हैं उनको ही पढ़ना होगा, तो उनको आप ये बुक से पढ़ लोगे। मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप किसी भी बुक से पढ़ रहे हो, हर बुक के एंड में होता है वोकैब, आप उस वाला पोर्शन से पढ़ रहे हैं। लेकिन इससे बताओ, जैसे मान लो मैंने ये पढ़ा था, अब ये आपको दिख रहा होगा वोकैब का, ठीक है। अब ये पहला चैप्टर है, देखो मैंने इसको कैसे ढंग से पढ़ा है, मैं क्या पढ़ा, लेकिन इतना मुझे पता है कम से कम तीन चार बार मैंने पढ़ा था। फर्स्ट टाइम सिर्फ देख लिया देख लिया, दूसरी बार क्या किया, जो मुझे याद नहीं हो रहा था मैंने उनको टिक किया, ठीक है, टिक किया, साथ ही साथ उनकी मीनिंग भी लिखी। आप बगल में देखो उनकी मैंने मीनिंग भी लिखी, साथ ही साथ मैंने ये भी करता था कि जैसे मान लो मुझे उसका कोई सिनोनिम याद आ गया, मान लो अगर एबेस का मतलब होता है डिग्रेड करना, तो मैंने जो मुझे और वर्ड्स भी याद आते हैं, फिर मैंने कहीं पढ़ रखे हैं कि डीबेस करना, बेलिटल करना, ह्यूमिलिएट करना, ये सारी चीज़ें एबेस का मतलब होती हैं। तो कभी मुझे कोई इस तरह से उससे रिलेटेड वर्ड दिखेगा तो मुझे भी कंफ्यूज नहीं होऊंगा, ठीक है। कई बार ऐसा होता है जैसे मान लो कि मुझे कोई वर्ड दिमाग में नहीं बैठ रहा है, तो मैं क्या करता था कि उस वर्ड का मैंने क्या किया ना, वहीं पे एक सेंटेंस फॉर्मेशन कर दिया, मैंने वहीं पे एक सेंटेंस फॉर्मेशन करके लिख दिया, तो सेंटेंस के फॉर्म में मुझे एक वर्ड हमेशा याद रहता है। इस तरह से आप अपनी चीज़ों को समझो कि आपको वर्ड्स किस तरह समझ में आते हैं, ठीक है। और ये समझ लो, जैसे मान लो कि आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते हो, डेली कुछ भी करते हो ना, वैसे आपको डेली हैबिट में करना है। एक बार में नहीं होगा ये, कई बार में होगा। ये पूरा एक, एक साल की प्रोसेस जो मैंने बताई है, एक साल में हुआ था, ठीक है। अब वोकैब के कौन कौन चैप्टर सिर्फ वोकैब वाले करने नहीं, वोकैब भी हैं, सिनोनिम्स हैं। सिनोनिम देखो मैं कैसे करता था, सिनोनिम में क्या है, मान लो मुझे कोई वर्ड पता चला, उसकी मीनिंग आई, जो सिनोनिम के जो सिनोनिम के चारों ऑप्शन हैं उन चारों ऑप्शन के भी मीनिंग मैं देखता था कि क्या क्या है, क्योंकि वर्ड से ना आप घिर जाते हो, आपको हर तरह के वर्ड के बारे में नॉलेज हो जाती है। तो that is how you complete your vocabulary, ठीक है। वो कैसा इसमें जो सारे क्वेश्चन भी दिए हुए हैं, ये कभी कभी एग्जाम में, बैंकिंग में, एसएससी में, रेलवे में, इस सब में एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन है। तो आप देखोगे ना कई बार ऐसा भी होता है कि रिपीटेड क्वेश्चन वोकैब में ज़्यादातर आते हैं, एसएससी में बहुत आते हैं, बैंकिंग में थोड़ा कम आते हैं, लेकिन आते हैं उसमें भी। वो सारे वर्ड्स हैं जिनमें मुझे एक बार में याद नहीं होते थे, तो मैं जब दोबारा उनको पढ़ूँ तो, तो भी मुझे इनकी मीनिंग याद आया करता था, इनको हाईलाइट कर देता था और इनकी मीनिंग वहीं पे लिख देता था, जिससे मुझे याद रहे नेक्स्ट टाइम, ठीक है।
और एक बात आप देखोगे कि मैं कभी भी ऑप्शन टेक नहीं करता था, क्योंकि हमेशा ये मेरे लिए नया होता था। मान लो ये वाला सिनोनिम का पेज है, ठीक है, तो इसमें मुझे कितने सारे वर्ड दिख रहे हैं। अब इसमें देखो 201 से लेकर 260, मतलब लगभग 60 वर्ड्स हैं, लेकिन 60 वर्ड में लगभग 15-20 वैसे बार बार भूल जाते हो। तो मैंने क्या कर रखा है, उनको हाईलाइट कर रखा है, उनकी मीनिंग लिख रखी है, उनको सिनोनिम्स लिख रखे हैं जो मुझे हमेशा याद है। लाइक बैटेड हो गया, रेलिश हो गया, डेलीरियस हो गया, सोलिसिज्म हो गया, नेबुलस हो गया, एब्स्टेमियस हो गया, अबेटेड हो गया, कोवेनेंट हो गया, डेंटी हो गया। तो ये सारे वर्ड्स क्या हैं कि मैं इनको बार बार देखूंगा ना तो मुझे दिमाग में छप जाएंगे। और एक टाइम ऐसा आ गया था कि ये छप गया था, एकदम अच्छे से याद हो गया, तो हर एक वर्ड मैंने याद किया था, ठीक है। सिमिलरली आपका एंटोनिम्स है, आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। जब आप वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पढ़िए उसको एकदम डीप में पढ़िए, जैसे मैंने इसमें पढ़ रखा है, ये देखिए आप अपना हर चीज़ों को रिलेट कर पाएँ, ठीक है, रिलेट कर पाएँ, जैसे <laughs> रिलेट कर पाएँ, जैसे आपको याद है, जैसे इसमें कोई वर्ड है, लाइक इसमें सेलिब्रेट एक वर्ड है, याद दिख रहा है। अब सेलिब्रेट में लिख रखा है सत्यम ट्वेल्व ईयर्स, तो मुझे ब्रह्मचारी, मतलब मेरा फ्रेंड है ब्रह्मचारी टाइप का सत्यम, तो मुझे जब भी याद है सत्यम सेलिब्रेट क्या है, सत्यम सेलिब्रेट है यार, सत्यम सेलिब्रेट है यार, तुम सत्यम तुम सेलिब्रेट हो भाई, तो होता है सेलिब्रेट क्या है, ब्रह्मचारी भाई। तो सेलिब्रेट जब इतना डिस्कस हो गया तो मुझे कभी भूलेगा ही नहीं। अब इसका देखिए मैं करने का आपको रूटीन बताता हूँ कैसे करना होगा। आपको क्या करना है, आपको दिन में एक एक घंटा निकालना है, एक घंटा ग्रामर के लिए, एक घंटा वोकैब के लिए। आप क्या करोगे इस तरह से अगले एक महीने तक आप चाहो आराम से लेके तीन तीन दिन निकाल के एक एक चैप्टर को आराम से करो। तीन दिन एक चैप्टर किया तो आपने क्या किया, थर्टी डेज में, थर्टी डेज में लगभग आपने क्या किया, थर्टी टेन चैप्टर्स कर लिए। उसी तरह से आप पैरेलल में वोकैब के लिए चार दिन में एक चैप्टर लगभग खत्म करना पड़ेगा। जैसे मान लो चार दिन में आपने वोकैबुलरी खत्म कर, पाँच छः दिन ले लिया, ठीक है, सिनोनिम्स आपने कर लिया चार दिन में, फिर आपने एंटोनिम्स कर लिया चार दिन में, फिर अगले चार पाँच दिन क्या किया आपने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पर वो किया, प्रैक्टिस किया, इडियम्स फ्रेजेस किया चार दिन, फिर नेक्स्ट चार दिन आपने इडियम फ्रेजेस टू किया। अच्छा, इसको करने के देखिए दो रूल याद रखिएगा। एक तो आपको क्या है, मल्टीपल टाइम्स रीड करना है, मल्टीपल टाइम्स रीड करना है। एक बात याद रखना कि एक बार में नहीं होता। और दूसरा क्या होता है कि जब हम बार बार पढ़ते हैं चीज़ों को ना, तो हर बार हमको कुछ नई इंसाइट्स पता चलती हैं, ठीक है। जैसे मान लो आपने वर्ब में पढ़ा तो आपने पहले हम पढ़ लिया, आपने रूल लगाया, क्वेश्चन हो गया वगैरह वगैरह। नेक्स्ट टाइम जब आप पढ़ो तो आपने डीप, अच्छा ये रूल ऐसा था, इसका ये मतलब था। थर्ड टाइम जब आप पढ़ोगे तो आपको कुछ और पता चलेगा, फोर्थ टाइम कुछ और पता चलेगा। हर बार हमको एकदम नई चीज़ पता चलती है, छोटी मोटी, एकदम बारीक में जब आप घुस जाते हो ना, उसको बोलते हैं इन डेप्थ स्टडी। अच्छा, एक बात और ध्यान रखिएगा कि जब भी आप, और जब भी एक बात ध्यान रखिएगा कि जब भी आप करने आ रहे हो तो मेक श्योर कि आप पीछे का रिवाइज जरूर कर रहे हो। मतलब जैसे मान लो कि आप सेकंड चैप्टर करने जा रहे हो, फर्स्ट चैप्टर रिवाइज कर लो, थर्ड करने जा रहे हो, फर्स्ट सेकंड दोनों रिवाइज कर लो। ऐसे करते करते मान लो एक हफ्ता निकल गया, संडे आया, पूरा तीनों बैठ के रिवाइज कर लिया, ठीक है, समझ में आई बात। फिर क्या किया आपने पूरे एक वीक में किया, चौथा किया, पांचवा किया, छठा किया, पांचवा जब कर रहे हो चौथा रिवाइज कर लिया, छठा कर रहे हो चौथा पांचवा रिवाइज कर लिया। फिर जब सेकंड वीक में आप पूरा रिवीजन करने बैठे चौथे पांच छठे का, तो पूरे छठों चैप्टर्स का रिवीजन करो, सबके जो आपने स्पॉट इन द एरर के प्रैक्टिस सेट की थी सबको लगाओ, ठीक है, फर्स्ट सेकंड फर्स्ट से लेके सिक्स तक सबके, आप समझ रहे हो? तो हर चैप्टर को लूप में रखना है, भूल मत जाना। और इसके लिए आपको एक काम करना है, एक एक करते रहोगे, मॉक्स प्रैक्टिस करते रहना। कैसे? सेक्शनल मॉक्स वगैरह लगा के, वरना फुल मॉक में तो आपको प्रैक्टिस होती रहेगी। और इस तरह से पैरेलल में वो कैप करते रहना। इतना ही टाइम आपको इंग्लिश को डिवोट करना होता है। अगर अलग से अलग से आपको ना कोई कोर्स खरीदना है, ना कोई बहुत सारे बुक्स खरीदनी है, तो कोई भी बुक हो आप उससे पढ़िए, मिनिमल रिसोर्सेज यूज़ करने की कोशिश करिए। आपको सिर्फ कभी भी मुझसे, जैसे कई लोग बोलते हैं कि सर ये मेरे पास ये वाली बुक है, मैं ये वाली बुक भी ले लूँ क्या, मेरे पास ये वाली बुक है, मैं ये वाली बुक भी ले लूँ क्या? अरे नहीं भाई, आपके पास जो बुक है उससे ही पढ़ो। मेरे पास सिर्फ इंग्लिश की यही बुक थी, ठीक है, मैंने ले ली। देखो तो कितना पढ़ा है मैंने, अगर आप ढंग से देखो ना, ढंग से देखो मैंने इसको कितना पढ़ा है, पूरी बुक आपको लाल पीली दिखेगी एकदम, और एकदम फूल सी गई है, पानी में भीग गई थी, ठीक है। साथ में मैंने S P Bakshi भी ली थी प्रैक्टिस करने के लिए, तो आप एक दो बुक रख सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब करके जाना और उस घंटे को दबा देना जो घंटा बजता है टन से, ठीक है। चलो बाय बाय, और वीडियो को शेयर जरूर करिएगा अपने फ्रेंड लोग के साथ। Bye bye, take care.